हेलो नमस्कार दोस्टो मैं हरवेर सिंग आप सभी का स्वागत करता हूं मैं अथ दारवीर पर और दोस्तो जैसा कि आप सब जानते हैं मैं फर्स्ट वीडियो में जिमेंटरी का फर्स्क पार्ट समझा था और उसमें वहने बहुत बेसिक से समझा था और बेसिक चीज़ां को आज दोस्तों थोड़ा सा स्टेंडर्ड को बढ़ाएंगे और आज कुछ और चीज़ा है जो में ट्रीगी सीखेंगे ठीक ना तो उन सारी चीज़ों को देखने से पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर फास्टें विजिट कर रहा है तो चैनल को सस्क्राइब कर ला है साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर ला है जिसी के जो भी नया वीडियो अप्लोड के जाए उसकी जनकरी आप तक पहुंचते हैं तो दोस्तों इसी के साथ पहले देखते हैं सबसे पहले motivational code दिया हुआ है लगातार हो रही है सफलताओं से निरास नहीं होना चाहिए कभी-कभी गुच्छे की आखरी चावी भी ताला खोल देती है तो दोस्तों अगर आप किसी भी एक्जाम सुना सखल हो रहे है तो आपको बिल्कुल नेरास होने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें पता है कभी-कभी ऐसा भी होता है कि गुच्छे की आखरी चावी मतलब कि आपका जो last क्या समझना है दोस्तों सबसे पहले आज हम सीखेंगे कि कल हमने बहुत बेसिक सी चीज़ा सीखी थी और आज हमारा जो फिर्स्ट जो थियोरब होगी या कह सकते हैं फिर्स्ट जो पॉइंट होगा वह होगा पैरलल लाइन्स को लेकर ठीक है तो हम सबसे पहले देखेंगे प समानतर रेखा ठीक ना समानतर रेखा है इसका मतलब है कि दो ऐसी ओसado f- squirrel right जो कभी भी आपस में नहीं टक रहा किसी भी पंट पर गया करया कि आपस में नहीं मिल है और इनके बीच की की distance है यह इज题 हाइड है इनके बीच की perpendicular height यह क्या है perpendicular height यह always equal रहेगी यह कभी भी change नहीं होगी मतलब इन दोनों के बीच की distance कभी भी change नहीं होगी तो यह क्या हो जाएंगे हैं हमारी दो parallel lines जो हैं मतलब parallel lines के बीच की distance कभी भी change नहीं होती है अब दोस्ते इसके बाद आता है transfer lines कया होती है affect इसको बीच में से या कहीँ से भी cut कर रही है तो धो lines क्या हो जाएगी transversal मतलब मैं इस line को M लिख दूर तो जो M line होगी वो क्या होगी हमारी transversal line होगी clear ना N क्या होगी आप जैसे मैंने यह दो पैलल लाइन्स ले ली लाइक M और इसको A भी ले लो A B ठीक रहा तो जो A और B जो दो पैलल लाइन्स है इनको जो कट कर रहे है वो लाइन क्या हो जाएगी क्मझे यहाँ ज़ी अब चलिए इसमें प्हेयर समझते इसमें समझते वाले पॉइंट किया है तो उसको हम देखते हैं दोस्तों जैसे मैंने यहाँ पे दो पैलल लाइन्स ले यह मैने इसको दिया L यह दिया मैने M दो पेले लाइंस है L और M और मैंने एक Transversal Line ले ली M यह N दे जो इसको Transversal Line यह पर P क्या सकते इसको तो मैंने Transversal Line N ले ली और मैंने यहाँ पर कुछ Angle अब देखेंगे कि जो Transversal Line L है वो L और M पर कुछ Angle बना रही है ठीक ना कुछ angle बना रही है, जैसे यहां पर देखेंगे इस angle मैं number 1, इसको मैं number 2, iisking number 3, इसको number 4, ऐसे यह आगे यह 5, iis 6, iis 7, iis तो यह angle जो मैंने बनाए है 1,2,3,4,5,6 तो इसको का मतलब क्या है इसको आप देखेंगे तो यहाँ पर जो मारा सबसे पहले आप सबसे पहले point डालेंगे इसमे corresponding angle ठीक है ना corresponding angle तो corresponding angle कौन से होते है corresponding angle आप corresponding angles की बात करेंगे जिसे हम बोलते हैं संगत कौन संगत कौन का मतलब होता है दोस्तों कि तो ऐसे angle जो transversal line है वो क्या कर रही है इसको cut कर रही है और उन में transversal मतलब जो संगत कौन होंगे मतलब एक जैसे कौन तो वो कौन से होंगे कि एक जैसे को अनुद का मतलब है दोस्तों जो एंगल एक और अंगल 5 वो यहां पर लख करूंगे 2 equal होगा एंगल 6 के ऐसे एकर बात करूं एंगल 4 equal होगा एंगल 8 के यह आप लिख सकते हैं एंगल 4 equals to angle 8 and angle 3 equals to angle 7 अब यह हो जाएगा इसके बाद देखते हैं दोस्तों कुछ हमारे angles और आते हैं जैसे हम बोलेगे जैसे मैंने एक और लिखा यह corresponding angles हो गया इसके बाद आप देखेंगे कि अमारा आता है vertically opposite angles ठीक ना तो vertically angles का होते हैं vertically opposite की बात करेंगे second number पर डालेंगे अब vertically opposite अब vertically opposite angle का मतलब है कि vertex पर vertically का मतलब क्या है vertex वर्टेक्स का मतलब का मतलब का है यहाँ पर यह meet कर रहा है जो intersection point है इस पर जो meet कर रहा है यहाँ पर जो angle opposite है मतलब angle one किसके opposite है angle three के इसका मतलब है angle one equal होगा angle three के ऐसे angle two equal होगा angle four के angle four ऐसे ही हमें आप लिख सकते हैं कि angle five equal होगा इसको कॉमा लगादा है angle seven के and angle six equal होगा angle eight के clear रहा तो यह कौन से होगा है वर्टिकली opposite angle अब हम बात करते है alternative angles ठीके ना तो हमारा आ जाएगा alternate angles थर्ड पॉइंट डालेंगे alternate angle अब दोस्तो alternate angle कौन से होतने है alternate angle को बोतने हैं एक आंतर कौन से होगे तो मैं थोड़ा सा erase कर देना हूं इसको इससे आपको यह समाझ आज जाए जाए तो यह देखते हैं अब आप देखने तो यहां पर एक आंतर कौन होगे जो हमारे alternate angles होगे उसका मतलब आप सीधा सीधा याद रखेंगे कि जो एंगल हमारा जैड बनाएगा वो क्या होगा अल्टरिनेट एंगल होगा अब अल्टरिनेट में एंगल में दो एंगल होते हैं एक होता है interior और एक होता है exterior तो सबसे पहले हम interior की बात करेंगे आप जो internally z बनाएगा मतलब interior का मतलब होता है अंदर की तरफ तो आप यहाँ पर देख रहे हैं यह angle यह line और यह line ठीक है यह मतलब यह लाइन यह क्या बनना है एक जैड बनना है अंदर की दरफ देखो एक यह अंगल बनना है आप यह आप देखेंगो और एक यह अंगल बनना है तो यह क्या हो जाएंगा है interior alternate angle हो जाएएँगे और यह क्या होते equal तो मतला हम कहा सकते angle 4 equal होगा angle 6 के clear ना ऐसे अगर हम एक और Z की बात करेंगे तो एक ये Z और एक ये clear ना मतला हमारा जो angle 3 है ये angle 5 के equal होगा angle 3 angle 5 के equal होगा तो यहाँ पे लिख सकते हो angle 3 equals to angle 5 थोग सबंतना है एक अधिया मैंनि यह लाइं लिए और इसमें इंगिल 7ergिल 7 और टॉज तो यह लेख सकते हैं तो यह क्या हो गए मारे अंटिरिय और एक्स्टिरिय फिकल्प अब दोस्तो फूर्थ टाइप होता है मारा फूर्थ टाइप होता है जिसे हम बोलते हैं को इंटीरियर एंगल क्या बोलते हैं जिसे को इंटीरियर एंगल देखेंगे कौन से होते हैं को इंटीरियर एंगल को इंटिरियर एंगल होते हैं हमारे दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं कि यह जो line वन रही है यह अगर मैं line को लेलूँ इस वाली line को मैं जो yellow line से दिखा रहा हूँ yellow color से यह वाली line है यह transperson line है और इसमें यह दोनों क्या हैं हमारी यह दोंगरों के हैं तो आप देखना कि यह angle angle 4 लिया और और angle 5 यह फिर आप ऐसे लेख सकते हो कि यह line angle 1 और angle 4 यह complete क्या बना है 180 degrees है मैं इसको ऐसे लख सकता हूँ कि angle 1 पिलस angle 4 यह क्या हुजा है 180 degree और हमा अभी बता है कि अमारा किसके equal होगा angle 5 यह चायें हघें इस गितना हो जाएका इन दोनों अंगेल्स का सम कितना हो जाएका अब आसे उरब बात करेंगे तो ऐसे ही यह हो जाएगा जैसे यहाँ पर दिया हुआ है कि एंग्ल 6 और 3 एंग्ल 6 और 3 कि बात करेंगे यह पी कितना यह कितना हो जाएगा 180ण 그런 angle 6 plus angle 3 मतलब यहां पे लिख सकता हूं कि angle 3 plus angle 6 यह हो जाएका और दोस्तों अगर इन में दोनों का सम्प वनिटी से कम होता है या वनिटी से ज्यादा होता तो इसका मतलब है जो L और M है वो पैरलल लाइन्स नहीं होगी चलिए अब नेक्स्ट दिखते हैं हमारा कि इसके बाद नेक्स्ट क्या है तो सबसे पहले इसके बात करते हैं मैंने जैसे आप लिखा है एक बनाया मैंने ट्राइंगल यहां पर क्या बनाया मैंने यह बनाया मैंने इसको नाम दिया मैंने यह यह है यह B यह C आप देखो आप यहां पर देख रहे हैं कि यह एंगल क्या हो जाएगा इसको मैंने देदिया है यह देदिया म और मैंने यहां पर कोई भी BC के पैलल मैंने क्या किया BC के पैलल एक लाइन ड्रो की BC के पैलल मैंने क्या किया एक यहां पर लाइन ड्रो की BC के पैलल तो आप यहां पर देखेंगे अगर BC के पैलल मैंने यह लाइन ड्रो की है तो इसका मतलब यह एंगल और यह एंगल यह क्या हो जाएंगे क्यों हो जाएनगा अभी अपने पड़ाता कि ये दोनों एंगल क्या होता है आल्टरनेट दीए हैं चीकर ना इह दोनों आइंगल क्या हो रहा हुए ये रॉक्तOOO ख़लिस अपनी धार देख हो एसum यह transversal line हो जाएगी यह क्या हो जाएगी एक transversal line होगी और जब यह transversal line होगी तो इसका मतलब यह भी z बनेगा तो यह angle क्या हो जाएगा चीज आपको समझ आ रही होगी कि अगर हम तीनों एंगिल को देखे हैं A B C तो जो ट्राइंगिल को सम कितना हो जायेगा आपको शमझ आ गया होगा कि प्रूफ होंस इसना होता है 180 degree आप दोस्तों इसके बाद बात करते हैं कि exterior angle की अगर हम triangle की बात करेंगे सबसे पहले exterior angle की तो यह बन गया अब मैंने अभी क्या कहा था कि यह A है यह B है यह C है तो आप दोस्तों देखेंगे कि अगर मैं इस line को ऐसे आगे बढ़ा दूँ ठीक ना इस line को मैं आगे बढ़ादा तो यह क्या हो जाएगा exterior angle हो जाएगा ठीक है यह exterior तो इसको मैंने कहा यह A है इसको मैंने यह B है यह angle मैंने कहा यह C है तो आप यहां पर देखेंगे कि जो अगर मैं इस angle को theta ले नहीं इस angle को कितना ले लिए मैंने theta तो एक बात बताओ मुझे क अगर यह angle theta है और हमने अभी पढ़ा था कि angle A plus angle B plus angle C कितना होता है 180 degree तो एक बात बताएगे मुझे कि यह भी तो एक line बन रही है भाई यह भी तो एक line है तो यह complete अगर यह complete line है तो इसका मतलब यह angle कितना होगा 180 degree तो मैं आप यह भी तो लिख सकता हूँ C plus theta equals to 180 degree और इनक A plus B minus theta equals to 0 और यह theta को इधर ले जाएंगों तो आजाएगा A plus B equals to theta मतलब मैं यह आपर कह सकता हूँ कि जो exterior angle होगा जो exterior angle मैं इसको अलग color से सो कर देखा हूँ यह जो exterior angle है आप यह वाला angle देख रहा है यह angle जो मतलब theta है वो equal होगा A plus B के मतलब two interior angle के two opposite interior angle के sum के equal होगा क्या है तो opposite interior angle है दो opposite मतलब बिपरीत क्या है interior अंताय कोण है ठीक ना दो बिपरीत अंताय कोणों का यह क्या होगा जो exterior angle होगा उसके equal होगा तो आप यह आपर एक और triangle बढ़ा के दिखा देता हूँ जिससे आपको समझ आ जाए तोड़ा और clear हो जाए मैंने का यह triangle है तो इसका मतलब क्या है अगर मैं इस line को ऐसे बढ़ा दूं तो यह मैंने theta ले लिया ठीक है ना और यह मैंने क्या लिया A यह के लिया B तो इसका मतलब यह कितना हो जाएगा A प्लस B के equal होगा clear न और अगर मैं इस line को तोड़ा सा और आज से आगे बढ़ा दूं तो यह exterior हो जाएगा यह angle क्या हमारा C तो इसका मतलब यह angle कितना हो जाएगा यह हो जाएगा इसका opposite वह इसका opposite कितना होगा यह वाल तो यह क्या हो जाएगे मतला मैं समझ आया कि जो triangle होता है triangle के exterior angle triangle का exterior angle equal होता है interior opposite angle के sum के equal जो interior to opposite angles होते है तो इसके बाद देखते हैं हम दोस्तों questions फिर इसके बाद कुछ और discuss करेंगे जैसे आप देख रहा है मारा first question दिया हुआ है दिया है कि दिये गए चित्र में आप यहाँ पर देख रहा है कि दिये गए चित्र AB parallel DE X का संपूरक कौन ग्याद कीजिए संपूरक को हम कल पढ़ चुके थे supplementary angle क्या होता है 180 degree का तो दोस्तों मैं यह थोड़ा link change कर लेता हूं उसका तो यहाँ पर देख रहा है आप कि दिया हुआ है हमें in the sole figure AB parallel to DE find the supplementary angle of X तो X का supplementary angle पूछा है तो अब एक बाद बता हो हमें यह line यह line parallel दिये इस line के यह line किसके parallel है DE के AB हमारी parallel है DE के ऐसे करके तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे दोस्तों यह line देखेंगे आप यह line क्या हो जाएगी अगर यह line यह वाली line मेरी DE के parallel है DE के parallel है तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यह क्या हो जाएगी ट्रांसवरसल हो जाएगी तो यह angle कितना हो जाएगा 3X और यह total angle कितना है 5X तो इसका मतलब यह angle कितना बचेगा 2X समझा रहा है तो यह angle 2X बचेगा लगा हो और मैं अभी पता है कि हुमने डाली थी DE के parallel है तो मतलब AB के भी parallel होगी क्या हम D E के parallel है तो मतलब हुआ हुआ , जब यह line parallel होगी तो हम पता है का यह angle और यह angle को इंदोनों का सम कितना होगा 180 डिग्री अभी बड़ा था को इंटीर एंगिल तो इसका मतलब मैं कर सकता हूँ 4x plus 2x equals to 180 डिग्री और यहाँ पर कितना हो जाएगा 6x equals to 180 x की value आ जाएगी हमारी 30 डिग्री x की value कितनी आ जाएगी 30 डिग्री अब एक बाद बता हो इसका पूछा गया है supplementary संपूरक कॉन का मतलब क्या होता है दोनों एंगल का sum कितना होता है 280 डिग्री तो मतलब यहाँ पर यह संपूरक x का संपूरक कीतना हो जाएगा 180-30 तो यह कितना जाएगा 150 degree clear ना तो जो हमारा correct answer होगा वह जाएगा I hope कि आपको यह समझ आया होगा next question देखते है next क्या है आप next question आप देखना है आपे in the given figure below AB parallel to CD मतलब जो AB है जो यह line है हमारी यह वाली यह क्या है CD के parallel है clear और हमसे का आगया है कि find the value of x, x की value पूछे तो इसको आप बहुत easily कर सकते हूं तो एक बादा हूं अगर ABCD के parallel है तो इस line को मैं इस line को मैंने ऐसे करके आगे बढ़ा दिया इस line को अगर मैंने आगे बढ़ा दिया तो आप देख रहे हैं कि यह line क्या हो जाएगी complete line हमारे transversal line हो जाएगी यह क्या होगी complete line transversal line हो जाएगी और अगर यह transversal line है तो यह angle हमें दिया 180 degree यह angle कितना दिया 110 degree तो इसका मतलब यह angle कितना हो जाएगा वही दोनों का sum अभी बतायता है यह दोनों angle क्या हो जाएगा इनका सम कितना होगा 180 तो मतलब इसका उतलब यह 110 है तो यह कितना हो जाएगा यह 70 डिगरी होगा आप इस छोटू ट्राइंगल को देखो देखो मैं इसको रेड लेता हूँ आप इस छोटू ट्राइंगल को देखो आप इस वाले ट्राइंगल को आप देखोगे तो यहाँ पर आप एक चीज देख रहे होगे कि इस चोटू ट्राइंगल में देखेंगे आप इस चोटू ट्राइंगल में क्या है कि यह दोना अपोजेट एंगल आप और यह क्या होगा इसका एक्स्टीर एंगल होगा यह क्या होगा इसका एक्स्टीर मतलब यह छोटू ट्राइंगल का यह वाला एक्स्टीरियर रेंगल होगा इसका मतलब मैं यहाप पर कह सकता हूं कि 2x प्लस 15 की जो वैल्यू होगी वो 70 प्लस 35 मतलब 105 के एक्कोल होगी यहां से 2x निकाल होगे तो यह कितना आ जाएगा 105-15 यह आ जाएगा 2x आ जाएगी 45 अंतला फ्लस weill iमन भ़्हीं सब्साहरा थे प्लस प्लस आज आएगा 35-1-2-3-5 तसकि यह आ जाएगी 45 आ जाएगा हम से पूछा है Q-R-S मतलब Q-R-S मतलब यह वाला angle हम से पूछा है यह वाला angle हम से पूछा है आप निकाल सकते हो बहुत एजीली और बहुत आचान है देखो कैसे निकालेगे इसको ऐसे निकालते हम मैंने कहा की यो पी कीू लाइन है वह स्टिक है तो इसका मतलब जो पी की है वो पैरलल है तो मैं यहापे क्या लइख सकतना हो भाई I इस line को अग ऐसे करके इसके parallel बना दूँँ ठीक ना तो अगर यह line parallel है तो इसका मतलब यह angle 110 तो इसका मतलब यह angle हो जाएगा 70 degree क्योंकि co interior angle clear ना और अगर यह line eq के parallel है यह वाली line तो इसका मतलब यह 130 तो यह angle कितना हो जाएगा यह angle 50 degree clear ना अब हमें simple सी पता है बाई कि यह जो line है यह line हमारी क्या बन नहीं है यह complete line बन नहीं है और complete line बन नहीं है तो इसका मतलब यह angle हो जाएगा 180 degree तो मैं यह आपर लेख सकता हूं 70 degree plus qrs plus 50 degree equals to कितना हो जाएगा 180 degree clear ना तो यह 50 और 70 कितना हो जाएगा 120 तो मतलब मैं कह सकता हूं qrs equals to 180 degree minus 120 degree और यह आजाएगा 60 degree तो angle qrs कितना हो जाएगा 60 degree बस यह क्या हो जाएगा नहीं पर दो मारा अंसर जाएगा है चलो next question देखते है नेक्सों क्षान दिया हुआ है कि in the given figure PQ parallel to RS PQ किसके parallel दीए हम है RS की parallel दिया ठीक न टो PQ RS के parallel है और हम से अब कहा है कि angle qo s angle qo s मतल्य हमसे यह वाला angle पूचा है ठीकिक यह वाला angle पूचा है ठीकिक यह वाला angle पू मुझे अगर मैं इस Line को ऐसे आगे बढ़ाएं इस राइन को मैं जस्ट आगे बढ़ाएं तो यह क्या हो जाएगी यह वाली Line क्या हो जाएगी यह वाली Line Transvessal हो जाएगी क्लिए न तो यह 120 degree है तो मेरे भाई एक बासफाँ मुझे यह भी 120 twenty degree होगा यह कितना होगा 120 डिओरी क्यों होगा वी corresponding angle मैं संगत कोंड corresponding एंगिल झेकिन से धाइंकि ऐगा bis corresponding activity रेंगिल एंगिल इन तक मतलब हैंगिल mille यह वागू होग एक बाख बताओ अगर मैं इस चोटो क्या होगा कि यह angle plus यह angle मतलब मैं कहा सकता हूँ 120 degree और प्लस इसको प्लस यह वाला qor यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 130 के equal 35 ठीक ना यह क्या हो जाएगा क्योंकि जो exterior angle होता है 135 यह क्या होगा exterior होगा ठीक है ना exterior होगा exterior angle तो इसका के equal होता है ठीक ना to opposite interior angle के sum के equal होता है कौन exterior angle तो इसका मतलब हम कहा सकते हैं कि 120 प्लस qor एंगल क्या हो जाएगा 120 प्लस qor एंगल होगा 135 के तो angle qor निकाल होगे qo s हां qos बोलो यह फिर qor बोलो sorry r नहीं होगा qos होगा यहां पर s करेंगे qo s ठीक ना एंगल क्या हो जाएगा qos तो यहां पर qos निकाल होगे qos तो यह कितना आ जाएगा 135 माइनस 120 और यह आ जाएगा 15 कितना आ जाएगा answer qo s कितना हो जाएगा 15 तो नेक्स्ट कोशन देखते हैं तो नेक्स्ट कोशन देख रहा है बहुत अच्छा कोशन है cgl pre कोशन है ठीक ना और यहां पर भी आगे आने वाले papers में यह पूछा सकते है ठीक ना जैसे यहां पर दिया हुआ है देखो आप इन द गेवन फिगर ABC is a triangle PQ parallel to BC ABC क्या है एक triangle है ठीक ना और PQ क्या है BC के parallel है मतलब जो line PQ यह क्या है मतलब यह वाली line और यह किसके parallel है BC के तो मतलब इस वाली line के क्या है parallel है ठीक ना आगे हमसे क्या क्या है and QR is angle y sector of PQC मतलब जो angle PQC है यह वाला जो angle है इसका जो QR है यह वाली जो line है वो क्या aja angle by sector यह क्या है i psychiat ना इसका मतलब मैंने कहा कि अगर यह angle theta है यह भी angle theta हुआ क्लिएर ना यह दोना लाइन है क्या है यह लाइन एंगल-बाई-सेक्टर है तो इसको उने पूरा टू-ठीटा ले लिया तो इसका हमसे तेखो आगे क्या है क्या खाया है कि एंगल-ब्री क्या है सम्थ भाजक अगर आगे कि rc 15 डिगरी है RC कितना है 15 degree यह वाला 15 degree अंगल है तो आगे हमसे पुछा QC की value हमसे पुछा है यह वाली value क्या होगी इसका आमान क्या होगा है यहां तक QC की value पुछी हमसे अब निकालते हैं यह से देखो हमसे क्या कहा है दोस्तों यह line इस line के क्या है इस line के क्या है तो एक बाब बताओ मुझे अगर यह angle theta है यह angle theta है यह फिर हम कह सकते हैं कि यह वाला angle आप देखो यह line parallel है इस line के तो यह angle मैं यहां से value pen ले ले रहा हूँ इससे थोड़ा समझ आए यह angle अगर मैंने का theta है तो एक बाब बताओ और यह क्या हो जाएगी एक transversal line हो जाएगी ठीके ना यह line क्या होगी हमारी transversal line होगी किसके लिए PQ के लिए ठीके ना PQ के लिए क्योंकि PQ और PRB जो BC है यह क्या पैरलल है तो इसका मतलब यह transversal line है यह theta होगा तो इसका मतलब यह भी angle theta होगा ठीके ना और यह angle theta होगा और हमाँ पता है कि यह अगर theta है तो इसका मतलब हमारा khele हो गया है यहीं पर खतम क्यों हो गया क्योंकि भाई मुझे एक बाब बताओ अगर यह angle theta यह angle theta तो इसका मतलब यह ट्राइंगिल जो बना वो कौनसा ट््राइंगिल बना जो माहने यो से बनाए ये आइस OUT जिसके दो एंगिल क्या है इकॉल है इसके म्तलब यह साइड और यह साइड क्या होगी उकॉल हों, तो इसका मतलब यह 15 cm चलिए इसके साथ देखते हैं next question next question क्या दिया हुआ है आप देखने next question दिया हुआ है यह दी AB parallel to CD then find the value of alpha beta plus gamma चीक है यह जो मैंने line draw की ऐसे ठीक है तो यह वाला angle देखो आप यह AB के parallel है ठीक है यह वाली line इसके मतलब यह वाला angle देखोगे तो यह कितना हो जाएगा 180 minus beta भाई दोनों का angle का sum कितना होगा इस beta का और इसका sum कितना होगा 180 degree ठीक है ना तो इसका मतलब यह वाला angle निकालना है तो यह 180 minus beta हो जाएगा ऐसे यह वाल एंगल हो क्यो इसे बहुंद जायएकर 12-1 यह ले रहा हम से कहा है कि यह आधकल मारा कि इतना है गामा vigil फूरा यह वाल यह भी तो गामा होगा क्यों होगा वर्टीकली अपोजिट डिन जो जाएका है पर जब यह बर अपोजट होगा इसका मितलब क्या हुआ कि हुमारा हो जाएका बने प्लस बनेटी माइनस बेटा के एककोल होगा गामा यह क्या होगा जेब वीकोल होगा इसका क्या होगा ये गामा के एकोल होगा तो हम यहां पे कह सकते हैं कि बनेटी प्लस बनेटी, यह कितना होआगा? 360 degree इकोल्स टु गामा और अलफा और बीटा ऊदर ले जाओ तो यह हो जाएगा प्लस अलफा प्लस बीटा इसकी वैल्फा और बीटा की वैल्यू का आए? 360 degree ठीके ना, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? 360 degree चलिए नेट्स देखते हैं तो दोस्तो जैसे आप देख रहा है यहां फे नेट्स समझेंगे हम एक concept ठीक ना उसके बाद question लाएंगे तो क्यूंकि हमारे questions दिये हो एसे दिये हैं और इसमें concept समझ लेते हैं उसके बाद हम चलेंगे अगले questions को करने में तो दोस्तो इसका नाम कि इसको ऐसे बनायाति यह मैने इसको अई अव है मैंने इसको एंगल से दीया कोई भी यह संदिया सुझ आटा तो आम से पूछा ऐन में इस थीटा कि वैलियू क्यों प्यादा एक बाही बताओ कि जो बदना है क्या वनना है यह चलो बनना है देखो इसमें एक side ये है एक side ये है एक ये है और एक ये ये क्या बढ़ना है एक चत्रुबज बनना है और जब यह एक चत्रुबज बनना है तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जो थीटा है ये external angle है एक्स मतलब जो alpha초초초초초초초초초초초초 और यह जो गामा है, यह क्या है? इंटीरियर रेंगल है, चीकर ना? तो आपको क्या द्यान रखना है? आपको द्यान रखना है, कि जो theta होता है, वो होता है alpha plus beta plus gamma के equal जो theta की value होती है वो alpha plus beta plus gamma के equal होती है, आप इसका देख लेते हैं अब देखो अब इस वाले ट्रेंगेल की बात कर रहा हूं मैं इस वाले ट्राइंगिल को आप देखो गए जो ट्रैंगिल बनगा है रीकिना इस लाइन को बढ़ाने के बाद जैसे मैंने कहा कि यह एक ट्राइंगिल है क्वाड़िलेटर यह क्वाड़िलेटर है तो यह मैंने कहा यह बीटा है यह एलफा है यह थीटा है और यह गामा है तो आप यहां पर देखेंगे, अगर मैं इस triangle को ऐसे करके बढ़ादू, यह triangle बन गया, ठीक ना, तो यह जो triangle बना, इस triangle में आप देखेंगे, यह alpha plus beta, तो यह कितना हो जाएगा, यह extra angle होगा, यह हो जाएगा alpha plus beta, ठीक ना, यह तो angle दिया है, अब आप देखो इस वाले triangle को, अब आप देखो इस वाले triangle को, इस वाले को, ठीक ना, आप इस वाले triangle को आप देखोगे, तो आपको क्या देखेगा, यह वाला triangle आप देखोगे, इस triangle में आपको देखेगा, कि यह वाला जो angle है, यह theta, यह क्या है, इसका external angle होगा, तो इसका मतलब क्या होगा, यह interior के opposite के, सम के एककोल होगा ठीक ना तो यह कितना हो जाएगा थीटा हो जाएगा हमारा अलफा प्लस बीटा प्लस गामा अगर यह concept समझाया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं ठीक ना क्योंकि इसमाँ अभी बहुत अच्छे अच्छे concept चलेंगे इसका यह तो first concept है यह फस्ट है अब देखने हम second concept क्या है तो second is quadrant अगर में कुई भी चत्र गुझब्र मना दूं एक खर गुझा यह मैंने इनगल कहा यह एक्स है यह तो मैंने इसके अपोजिट यह अलभा एंगल ले लिया ए अक्सिटीर एंगल इर कितना रिÁ और इसका बने एक exterior angle ले लिए ये कितना ले लिए ये बीटा इसको कितना ले लिए बीटा तो दोस्तों याद रखें कि हमारा एक concept होता है कि x degree plus by degree equal होता है alpha plus beta मतलब किसी भी चत्रवज के आमने सामने वाले interior angle का sum equal होता है opposite to opposite exterior angle के sum के equal clear न अब इसको एक बार समझ लेते हैं कि ये कैसे होता है इस concept को भी एक बार समझ लेते हैं तो देखो क्या होगा आपको करना क्या हो मैंने अगर यहां से एक line मैंने अगर यहां पर एक line ऐसे करके draw कर दी को मैंने कहा कि यह angle मेरा कितना है X2 यह एंगल है मेरा X1 ऐसी मैंने यहाप ले लिए यह Y1 और यह कितना गया दिया मैंने Y2 अब आप एक चीज़ देखेंगे यहापे यह complete एंगल तो मैं पता X है यह complete एंगल कितना है X और यह complete एंगल कितना है Y ठीक न तो आप यहापे देखेंगे कि अगर मैं इस triangle को देखूंगा यह वाला triangle इस triangle को आप देखोगे तो आपको क्या पता चलेगा कि इसका यह वाला exterior angle होगा बीटा ठीक न तो मैं यहापे लेख सकता हूं कि जो बीटा होग इस वाले triangle को देखूंगा अगर मैं इस वाले triangle को देखूंगा यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा कि एकस1 प्लस टू क्या था एकस गाकर करेशिक था यहाँ दूसर समझेंगे थर कॉंसेप्त benım को इसको देख लेले था तहिक थार कॉंसेप्त में किया गहाई क्या आपको जैसे हमें कहा ने ऑ люблю क्वाडीलेटरल है ठीक एक क्वार्डिलेटर ले लिए उसके आपने क्या किया सेम बर्टेक्स एक कॉंड ले लिए कोई भी क्वार्डिलेटर ले लो आपने इसका ज़रूरी नहीं है कि यह आपका चत्रवज टाइप भी हो चलो आप ऐसे ले सकते हैं उसको एक्स डिगरी है यह यह वाई डिगरी है और इसको मैंने लिया एलफा और यह कितना लिया मैंने बीटा मतलब बीटा इसका मतलब क्या हुआ है जो हमारे अगर सेम मालब यह क्या है संगत कॉंड ठीक है ना तो यह संगत कॉंड लिए हमने और इसके बाहर वाला कॉंड है ठीक है एक्स्टेटि टीक है इनका सम क्या होता है दोस्तों इसका сам अधी एकोल होता है एक्स प्लस बाई एक्कोल होगा एल्फा प्लस बीटा के यह क्या होगा एल्फा प्लस बीटा के यह पूछा जाता है डारेक्ट आता है इसका तो यह सीचेल में पूछे हुगे इसलिए मैं समझा रहा हूँ बागी कोई रूट दिए आगे एमस पर क्वेश्चन करेंगे और वांपे इनका यूज होगा इसको एक वार और समझ लेतने हैं कि यह आया कैसे देखो मैंने क्या कहा कि यह एंगल मैंने ले लिए वन डिग्री इसको क्या ले लिए मैंने टू ड प्लस दिगरी आप एक बाद बताओ मुझे कि अगर मैं बन डिग्री यह लाइन की बात करूं मैं एस लाइन की आप आप आड़ करोगे इन दोनों को यह आ जाएगा एंगल वन ड्रस एंगल टू इक्वल के इतना आजएगा यह हो जाएगा 360 degree minus alpha plus beta अब यहाँ पर देखो 1 और 2 की value अगर मैं यहाँ पर लगा हूँ तो यह कितना जाएगा यहाँ जाएगा इसको equal रग्दू में किसके 360 degree minus x plus y के 360 से 360 कट जाएगा और यह alpha दोनों में minus से minus कट जाएगा तो क्या बचेगा alpha plus beta equals to x plus y I hope कि यह आपको concept समझाया होगा और इस concept में quality आई होगी कि आपको कैसे करना चलो तो इसके बाद दोस्तों हम देखते हैं questions ठीक ना? तो हमारे जो questions है उनको discuss करेंगे यह 3 concept के बाद चलिए 1st question दिया है अब देखो 1st question हमसे क्या पूछा है नीचे दिये गए चित्र में x का मान गयात कीजिए ठीक ना? x की value पूछी है हमसे ठीक ना? जो x है उसकी value हमें बता नहीं है तो x कहां दिया है? यह दिया है x ठीक ना? तो हमें पता है अब यह भी इमने पढ़ाता कि भाई यह जो b होगा वो कितना होगा? a plus c plus x की एकुल होगा मतला मैं कर सकते है आ a plus c plus x ठीक ना? यह क्या हो जाएगा? b की एकुल हो जाएगा? यहां से x नकल होगा तो x कितना आ जायगा? x आ जाएगा हमारा b minus a plus c ठीक ना? b minus a plus c. या फिर इसको open कर दोगा तो यहां जाएगा? बी माइनस ए माइनस सी ये क्या जाएगा छेट ऑप्जन Brain a क्या अब यहांस प्ढ़ाथा और सफ्पोनगे यत तो 你 निया है आप यह देखरा है अब आप देखो कि यह दो जा में आप याम यह दो देख सकते हो चोटे ही चोटा बाला फीर achi Shark कि आफ इसको देखो गे तब यह क्याची बनी जा है और आप बड़े वाले को देखो तब भी एक कैची बनेगा तो पहले हम छोटी वाली कैची को देख लेते हैं तो यहांसे अलफा प्लस बीटा कितना आ जाएगा थीटा यहांसे अगर निकालोगे तो यह आजाएगा 110 प्लस बीटा यहांसे करोगी थीटा इकउस्टो यहांसे करोगी थीटा इकऊस्टो यहांसेDay 1160 डिगरी तो यह हो जाएगा टू थीटा एककोईस टू और यह एड़ो किया कितना हो जाएगा 150 डिगरी तो थीटा कितना हो जाएगा 150 अपॉण 2 मतलब 75 तो हमारा जो एंगिल आएगा थीटा निकल के वह कितना जाएगा 75 अब आप देखो यहां से एक और कॉंसेट लगा सकते हो ठीक देखो कि अधीर न से आपर यहां पर देखें कि अभी यहां निकलाता इस थीटा को यह थीटा कितना आया था हमारा थीटा बीटा निकाला था हमने आया था alpha plus beta plus 40 अब आप एक बात बताऊं मुझे इस अगर मैं बड़े वाले कैंची को देखो इस बड़ी वाली कैंची को अगर मैं देखता हूं यह बड़ी वाली कैंची कितनी आ जाएगी यह आ जाएगी वही है हमारी 40 डिगरी यह अंगिल यह complete अंगिल मतलब alpha plus alpha मतलब यह हो जाएगा 2 alpha plus ऐसे इधर beta और beta तो यह कितना जाएगा 2 beta equals to 110 डिगरी इसका अंगिला यहां से 2 alpha plus 2 beta निकाल होगे तो कितना जाएगा 110 और यह 40 उतर जाके गया हो जाएगा यह आ जाएगा 70 डिगरी मतलब मिया से निकाल सकते के alpha plus beta कितना जाएगा 35 डिगरी ठीक ना एलफा प्लस बीटा कितना जाएगा 35 यहां पर लगा तो alpha plus beta की value तो कितनी ही आ जाएगी मतलब हमारा जो theta की value alpha बीटा पर demand नहीं कर रही है वो किस पर demand कर रही है alpha plus beta पर तो आप कुछ भी रख सकते हो यहां पर ठीक है ना आप alpha बीटा की value कुछ भी रख सकते हो आपका answer फिर भी आ जाएगा आप एक concept इसको दुबारा समझ सकते हो मैं इसको समझा दे रहा हूं द प्लस बीटा मतलब जो theta है जो theta है वो किस पर depend कर रहा alpha प्लस बीटा पर ठीक है और उसकी value कितनी होनी चाहिए 35 degree alpha plus beta की value 35 होनी चाहिए मतलब 2 alpha plus 2 beta हमारा कितना हो चाहिए 70 degree होना चाहिए ठीक ना इसी के sum पर तो depend कर रहा है अब यहाँ पर देखें अगर मैं इस alpha को 0 ले लूँ इस alpha को कितना ले लूँ 0 तो इसका मतलब यह beta कितना हो जाएगा 35 degree समझना तो यह theta कितना हो जाएगा अब यह अभी तो हमने पता नहीं भी change नहीं होगा ठीक ना थीटा में सा 75 degree आएगा चलो नेस्ट कोशन देखते हैं और यह आज का लास्ट कोशन है जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि find the value of a plus b a plus b की value पूछे हम उसे चलों a plus b मतलब इन दोनों angle का sum पूछा है चलो निकालते हैं क्या सम आएगा देख इसका लाफ यह angle कितना होगा आपको होगे बिल्कुल यह भी 30 degree होगा क्यों होगा वही है क्योंकि यह क्या हो जाएगा vertical opposite angle खीके ना यह क्या हो जाएगा अगर ये बर्टिकल ये आपोजिट एंगल होगा तो इसका मतलब ये बन 30 डिगरी अब एक बार पताओ दोस्तों कि अगर मैं इसको इस लाइन को अगर मैं खतम कर दूँ इस लाइन को अगर मैं खतम कर दूँ आप देखेंगे यहां पर इस लायन को मैं जैसे ही खतम करूँगा यहां से आपको एक नया चीज दिखाई देगा आप इसको खतम करोगे जैसे ही आप खतम करोगे तो अब आप मुझे एक बात आओ यह क्या बन गया यह क्या बन गया यह क्या बन गया यह क्या फिगर नहीं बन गया यह तो क्यांची figure बन गया और अगर ये क्याची figure है तो इसका मतलब मैं यहाँ पर कह सकता हूँ कि A plus B plus 50 degree A plus B plus 50 A plus B plus 50 degree कितना हो जाएगा 130 के एकोल होगा तो मैं यह कर सकता हूँ 50 plus A plus B equal to 130 degree तो यहाँ से A plus B की value निगाल होगे कितना जाएगे जीए यहां जाएगा दोस्तो आप कमेंट्स करने को साफ करना को सस्क्राइब करना बिलक्ल ना फूलने ठीच diesem इसके साथ दोस्तों मैं आपसे बिदा लेता हूँ, जय हिंद, जय हमाद